हेलो गाइज, आप लोगों का एक बार फिर से OP study solution में स्वागत है। तो दोस्तों ये जो वीडियो हमारे दिसंबर सेशन 2021 के स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों का रिजल्ट से रिलेटेड मैं बड़ी अपडेट देना हूँ। दोस्तों आज जैसे कि मेरी बात हुई है बिहार ओपन बोर्ड के ऑफिस में, तो मैं आप लोगों को लाइव सुनाने वाला हूँ कि आप लोगों का जो रिजल्ट है कब डिक्लेयर किया जाएगा, ठीक है ना। तो मैं सारा कुछ आपको रिकॉर्डिंग जो है सुनाऊंगा, वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बन रही है। आपको पूरा प्रूफ के साथ मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आपको पता चल जाए कि आपका रिजल्ट जो है कब आने वाला है, ठीक है ना दोस्तों। जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा दोस्तों, दिसंबर सेशन 2021 का जो एग्जाम है वो जनवरी में हुआ था और उसका जो रिजल्ट है काफ़ी जल्द आने वाला है। हमारे स्टूडेंट जो है बहुत दिनों से रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, तो अब उनको जो है ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आ, उनका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा जल्द आने वाला है। तब तक मैं आपको बता देने बता देने वाला हूँ दोस्तों, आप लोगों का रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है, ठीक है, और काफ़ी बढ़िया रिजल्ट आने वाला है और मार्क्स जो है काफ़ी अच्छे दिए गए हैं आप लोगों को और रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा जल्द जो आप लोगों को डिक्लेयर किया जाएगा। जैसे कि हम लोग आपको बता रहे थे कि रिजल्ट आने वाला है, दो चार दिन में आने वाला है, तो मैं आपको लाइव रिकॉर्डिंग सुनाऊंगा दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट कब आने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को विश्वास नहीं होता रहता है। तो आज मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ मैं बताने वाला हूँ कि आप लोगों का रिजल्ट जो है कब आने वाला है। उससे पहले मैं बता देने वाला हूँ दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट जो हमारे जेईई मेन के स्टूडेंट है वो बोल रहे थे कि सर रिजल्ट इकतीस से पहले आ जाता तो हम लोग जो है जेईई मेन का एग्जामिनेशन फॉर्म भर लेंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, आप लोग जो है कि जेईई मेन का फॉर्म जो है अपेयरिंग में भी भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको जो है थोड़ा सा आज जो मेरी बात हुई है तो मैं लाइव रिकॉर्डिंग सुना रहा हूँ, ठीक है ना। तो देख लीजिए क्या बात हुआ है और कब तक आपका रिजल्ट आएगा, तो सारा कुछ मैं इस रिकॉर्डिंग में क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए मैं आपको सुनाता हूँ रिकॉर्डिंग, सुनिए ध्यान से सुनिएगा इसको।
हेलो।
हाँ हेलो नमस्ते सर।
नमस्ते।
BBOSE का रिजल्ट आज आ रहा है या सर कल आ रहा है?
दो चार दिन में आ जाएगा।
दो चार दिन में सर?
जी जी।
अच्छा कल तक नहीं आ पाएगा ना सर?
नहीं नहीं अभी नहीं।
चलिए सर thank you.
तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया रिकॉर्डिंग में साफ आपको नजर आ रहा होगा रिजल्ट जो है, मैंने जिस तरह से बात की और मेरी बात हुई है और उन्होंने बोला है कि दो से चार दिन में जो है आप लोगों का रिजल्ट जो है डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है ना। दोस्तों जैसे कि हम लोग आपको लगातार बोल रहे थे कि आप लोगों का रिजल्ट जो है काफ़ी ज़्यादा जल्द आने वाला है और मेरी बात होती रहती है बिहार ओपन बोर्ड में, जो भी इन्फॉर्मेशन हम लोग देते हैं तो सही देते हैं और पूरा जो है ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन रहता है, आपको पता चल गया होगा। जिन भी स्टूडेंट को विश्वास भरोसा नहीं था उनको भी अब विश्वास हो जाएगा। तो दोस्तों थोड़ा सा मेरा मेरा तो आ, हम लोगों का तो मर्जी है कि हम लोग तो चाहते थे आप लोगों का रिजल्ट जो है दोस्तों, हम लोग आपको हम लोग चाहते थे कि आप लोगों का रिजल्ट जो है इकतीस से पहले आए। हो सकता है दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट जो है अप्रैल के फर्स्ट वीक में आए, दो तीन तारीख तक जाएगा, मतलब कि फर्स्ट वीक तक जाएगा, ठीक है ना। पहले देना चाहिए बिहार ओपन बोर्ड को जो है रिजल्ट जल्दी डिक्लेयर करना चाहिए, लेकिन अब क्या कर सकते हैं दोस्तों, ये बिहार ओपन बोर्ड ऑफिस को सुधार करना चाहिए। आगे से बोर्ड ऑफिस ये ध्यान रखे कि रिजल्ट जो है पहले दिया जाए, ठीक है ना।
तो चलिए नए नए सीईओ आए हैं तो चलिए कुछ कर नहीं सकते अब उनको जो है थोड़ा टाइम लगेगा कि किस तरह से काम करना है, ठीक है ना दोस्तों। तो इसीलिए देरी हो रहा है, तो आप लोग पेशेंस बना के रखें। आप लोग हमारे काफ़ी ज़्यादा समझदार स्टूडेंट हैं। हम लोग चाहते थे कि इकतीस तारीख से पहले रिजल्ट आए, मार्च में रिजल्ट आए, लेकिन अब संभावना कम है, आप लोगों का रिजल्ट जो है अप्रैल में जाने के चांसेस है, ठीक है ना दोस्तों। वैसे मैंने आपको पूरा डिटेल मैंने लाइव रिकॉर्डिंग सुना दिया, तो आपको अब कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मेरी तरफ से वेल विशेज है और रिजल्ट चलिए दोस्तों दो चार दिन हमारे समझदार स्टूडेंट है, क्या कर सकते हैं दोस्तों, ओपन बोर्ड है तो थोड़ा लचीला बोर्ड है, तो दो चार दिन लेट होता रहता है, लेकिन इनको जो है काम थोड़ा अच्छा से करना चाहिए, ठीक है ना। मेरा अगर सजेशन ले तो अच्छा से काम करे, रिजल्ट अच्छा दे और टाइम पे रिजल्ट दे तो थोड़ा बढ़िया रहेगा, स्टूडेंट सब परेशान नहीं होंगे। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी और आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा, रिजल्ट कब आएगा नहीं आएगा, तो मैंने आपको बता दिया अप्रैल के फर्स्ट वीक ही रखिए, रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है ना। दो चार दिन बोल रहे हैं तो चार दिन के बाद ही आएगा मेरे को लगता है, ठीक है ना। तो बने रहे हमारे चैनल के साथ दोस्तों, इसी तरह की अपडेट के लिए जब भी कोई नई अपडेट आएगी तो सबसे पहले देने की कोशिश करेंगे दोस्तों, और हम लोग आपको काफ़ी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। हम वैसे ही हम लोग वैसे ही कोई भी ए, कुछ भी नहीं इन्फॉर्मेशन देते हैं, जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन रहती है, सौ परसेंट करेक्ट इन्फॉर्मेशन रहती है, वो इन्फॉर्मेशन हम आप, हम लोग आपको देते हैं। तो हमारे चैनल के साथ बने रहे और जो भी यूट्यूबर इस वीडियो को देख रहे हैं तो गलती ना करें, इस वीडियो का जो रिकॉर्डिंग वगैरह कुछ भी यूज ना करें, नहीं तो आपको स्ट्राइक मिल सकता है, तो ध्यान रखें, ठीक है ना, क्योंकि ये प्राइवेसी के खिलाफ है, तो आप किसी इस वीडियो का एक भी कुछ भी जो है आप लोग जो है यूज नहीं करेंगे, ठीक है ना, रिकॉर्डिंग वगैरह कुछ भी यूज नहीं करेंगे, नहीं नहीं तो मुझे पता चल जाएगा, आपको स्ट्राइक मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पे बने बना रहे, बने रहिए दोस्तों, आप लोगों का रिजल्ट जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है, ठीक है। और दो चार दिन का और ही वेट कर लेते हैं, इतना तो वेट कर ही लिए, आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा। चलिए दोस्तों, ये वीडियो देख, ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और सारे इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा, और रिजल्ट के लिए इंतजार करिए। मेरी तरफ से आप लोगों को वेल विशेज है, जितने भी हमारे चैनल पे स्टूडेंट है तो सभी को जो है मेरी तरफ से आप लोगों को वेल विशेज है। रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है और बेहतर आने वाला है। बने रहे हमारे चैनल के साथ दोस्तों, जब भी रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा तो डाउनलोड करके जरूर बताएंगे, सबसे पहले जरूर बताएंगे, और जब भी कोई नई अपडेट होगी तो सबसे पहले देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, नए हैं तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती है भाई मेरे। आ, तो आ, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ दोस्तों, इस तरह की वीडियो के लिए हमारे मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच.